सूप तो सूप छली भी बोली जिसमी 72 छेद ये कहावत कॉंग्रेसी नेता जैराम रमेश पर बखुबी सूट करती है जो आज कल पीय मोदी के खिलाफ चल रहे कॉंग्रेसी विरोध में मुख्य गुमिका निफा रहे है नी में से एक नाम है जैराम रमेश जैराम रमेश ने बतौल कॉंग्रेसी नेता भारत सरकार के कई बड़े पदों पर काम करते हुए भारत के विकास में बड़ी अटकले भी लगाई वर्शों से पानी की बून-बून को तरस रहे गुजरात और मध्यपरदेश के गाउं तक पानी पहुचाने वाली नर्मदा योजना वर महिश्वर योजना का विरोध करने वाले अराजक तत्वों का समर्थन की आगुए और केवल पार्टी के राजनतिक लाब के चलते वर्शों तक गाउं के गाउं क्या से रहे चीन के मुद्वे पर बार-बार मोधी सरकार को कड़़े में खड़ा करने वाली कॉंग्रेस पार्टी की चीन के साथ दोस्ती किसी से नहीं छुपी राहुल गांधी के साथ साथ जहराम रमेश ही वो सबसे बड़े चहरा है जिनका चीनियों से करीवी संबंध है मोधी सरकार के नेत्रत्व में आज चीन को बार-बार मुग की खानी पड़ रही है लेकिन आपको भी बता दें कि जहराम रमेश ही वो व्यक्ति थे जिनूने अरुनाचल प्रदेश में बांध बनाने की चीन की रणनीती का नेत्रत्व किया था जिस शेत्र पर चीन अपना कौन खड़ा है क्या चीन के साथ कॉंगरस की ये दोस्ती भारत की सुरक्षा के लिए सही है